हलो दोस्तों आज सिखाऊंगी इन्नीव डिजाइन की दरी यह च्छे फुट लंबी है और चार फुट यह इसकी चोड़ाई है यह देखें और कितनी सुन्दर है यह देखें बिल्कुल पास से देखा रही हूँ मैं यह देखें यहां तक यह लंबी है मेरी वीडियो परसंद आये तो लाइक करें मेरी चैनल सब्सक्राइब करें ज्यादा ज्यादा वीडियो सेर करें चलिए मैं इसको स्टार्ट करती हूँ आज मैं सिखाऊंगी यह छोटी-छोटी कत्रोनों से दरी बनाना यह देखें छोटे-छोटे टुकड़े हैं मेरे पास यह देखें इस तरह से यह है इस तरह से यह छोटे छोटे टुकड़े हैं मेरे पास तो इसी से मैं दरी बनाना सिखा हूंगे यह देखें किस तरह से हम शुरू करेंगे यह देखें हमने यह टुकड़े लिए है तीन टुकड़े ले लिए है अब यह देखें इस तरह से इसको हमने इस तरह से कर लिया इस चीज को हम दिखने नहीं देंगे उपर की साइट यहां पर इस तरह से हम टांका लगा लेंगे इस तरह से किया फिर इस तरह से इसको दिखने नहीं देंगे इस तरह से हमें ठाका लगाना है यह देखें ठाका लगा देंगे और इस तरह से इसको नौट लगा देंगे और इस दागी को हम कट कर देंगे यह देखो इस तरह से हमने कर लिया इसको यह अंदर की साइट पर कर लेंगे और यहां से हम इस तरह से चोटी बनेगे आप ये किसी में बांध भी सकती है या किसी की मदद भी ले सकती है और फिर अपने आप थोड़ी सी बन जाए फिर अपने आप ये आंगे की साइट पढ़ने लगती है ये देखें तीन इंच की पट्टियां है तो थोड़ी सी ये मौटी पत्री भी बन जाएगी तो उसमें दिखेगी नहीं ये देखें इस तरह समने इसको कर लिया इस तरह से रेशे याँ पर बिल्कुल नहीं दिखने चाहिए तभी आपकी दरी सुन्दर सी बन सकेगी अब ये देखें ये वाला है वो हम इसमें दबा देंगे इस तरह से ये दिखें नहीं जब हमारी पट्टी ये खतम होएगी इसी तरह से हम दबाते जाएंगे ये देखें पीले वाली खतम हो गई तो ये पीले वाली में हम यह चोटी बनाएंगे तो 6 पुटकी हम चोटी बना लेते हैं फिर मैं आपको दिखाते हैं कि इसी तरह से हम बनाते जाएंगे और इसमें जॉइंट नहीं करना है सिर्फ 6 पुटकी बना लेते हुआ तो मैं बना लेती हुँ फिर आपको आंगे का बताती है यह देखो हमने 6 पुटकी डोरी बना लिए अब देखें इस तरह से हम इसको नापेंगे यह देखें पीते के साथ में इस तरह से नाप लेंगे यह 5 पुट वर गई और यह 6 पुटकी इसी तरह से हमें यह चोटियां बनानी है तो मैं बना लेती हूं गे दिखाती हूं यह देखो हमने 6 ढूरियां बना लिए और ये इक हमने करीब 20 बना लिंगे पूरी एक लंबी दोरी यह बना लिए जो इसको बनाना यह दित् Hep और साइट ज़्यों को काड लिया आब यहां पर देख़ें इस तरह से हम सि अब यहां पे देखें जो लंबी वाली है वो बाहर साइट रखने है जो हमने चोटी लंबी वाली बनाई हुई है वो हमें बाहर साइट रखने है अब देखें एक हम इधर से डालेंगे इसको सुई को अब देखें एक इधर से यह देखे इस तरह से अब फिर से देखे बिलकुल पास पास सिलनी है यह देखे अब अब टेसे अब बाई देखे वे झाली है इसी तरह से हमें यह सिलते जाना है इस तरह से सिल लेते हैं फिर हम दिखाते हैं यह देखो अब हम उपर तक आ गई तो यहां पर देखें यह चौकॉर बनाने के लिए यह देखें इस तरह से इसको हम इस तरह से सिलेंगी ताकि यहां पर कौना एकदम से बन सके यह देखें और इसको मैं इसमें सिलेंगा यह देखें इस तरह से यह देखें इस तरह से हमने कौना बना लिया अब दूसरी पट्टी हम यहीं से जोड़ेंगे यह देखें इस तरह से जो बाहर की साइट पे यह हम चला रहे है चोटी वाली डिजैन जो हमने 20 फुट की डोरी बनाई हुई है तो उसी में यह टाकते जाना है एक साइट से इधर टकती जाएगी उधर पुलती जाएगी यह देखें इधर इसी तरह से रहेगी जे इधर से हम पूरी ले आएंगे फिर इधर साइट पर करेंगे यह देखें इस तरह से यह देखें पट्टी यहां पर चल गई आप इसको हम यही छोड़ देंगे और इधर से हम पूरी इस तरह से पट्टी को शिलते हुए ले आएंगे तो मैं शिल लेती हूँ पर दिखांगे यहां से लेके हमने यहां तक यह पूरी शिल ली है इतनी मेरी बढ़ती है तो इस गठें करते जाएंगी और इसतरह से हमने अब बनानी मावगमे हैं वे यहां अ करि zg अब इसी तरह से अम से थे दिखाते हैं ने यहां इस तरह से सिलते जाएगी झाराए यह हाए छिसे एक पट्टी हम इसको यहां पर अधर यहां गए श्च्ना पर ऎःएंगी जोस्की कर तो मैं सिल लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ, यह देखो हमने कित्ती पट्टिय लगा ली, इसको नहीं जोड़ेंगे, यह बाहर की साइट पे यह बाउडर चला है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और यह देखें, इसी तरह से हम टापते जाएंगे, इसमें, यह हम चार फुट लंबी बन, चौणी बनाएंगे, और छे पेट, हम यह लंबी बनाएंगे, बनाएंगे, इसी तरह से, यह देखें, इस तरह से, हमने इसमें, यह बाउडर जो चला है, इसी में हम टापते जाएंगे, और फिर हम इधर से टापते जाएंगे, इस तरह से, और यह देखें, चौकोर बन रही है, इसमें कहीं भी जोल नहीं आएगी आपकी, इस तरह से अगर आप बनाएंगी तो, तो मैं इसी तरह से बना लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ यह देखो इसको मैं यहां से कट कर देंगे जब हम पूरी दरी बना लेंगे चार फिटकी चार फिटकी बनाने के बाद इसको हम इदर से कट कर देंगे और यह जो हमने 20 फुट की है बनाई हुई है तो इसी में हमें जिस तरह हम उदर टाक रहे हैं इसी तरह से हम इसमें भी टांक देंगे इस तरह से तरह से लेके और यह चार फिट पे फिर हम इदर से भी टांक देंगे इस तरह से तो यह पूरी चौकुर बनके तयार हो यह देखें और जूट की इस पर हमने यह बाउडर भी बनाया है और आप चाहें तो एक जूट की लगा सकती है और एक कपड़े लाइल लगा सकती है और इसी तरह से अगर नहीं चाह रहे हैं जूट नहीं है आपके पास तो यह कपड़े इसे बना सकती है पूरी दरी और इस